वो सर डीएम और एडीएम ऐसे यहाँ पे आतंक मचाए हुए थे कि जैसे लग रहा था हम लोग बांग्लादेशी से आके कहीं बाहरी से आके बसे हैं।
हाँ। अच्छा।
लगता है हम लोग बांग्लादेश से आके बसे हैं यहाँ पे रोहिंग्या मुसलमान हैं हम लोग।
अच्छा।
ऐसा बर्बरता हम लोग के साथ दिखाया गया है।
नीतीश जी का बीजेपी वालों का इस सब का हाथ है इसमें।
तो क्या आप खुश हैं जिनको तो क्या आप खुश हैं जिनको लाए?
ये हम लोग माफ़ कभी नहीं करेंगे इनको कभी नहीं। नहीं खुश है नहीं नहीं।
प्रदेश के जो मुखिया हैं माननीय नीतीश कुमार जी, उनको क्या कहना चाहते हैं, कौन सा संदेश देना चाहते हैं?
बहुत धन्यवाद उनको देना हम लोग चाहते हैं कि इस तरह की कार्रवाई की है।
अच्छा।
बहुत हम लोग को अच्छा लगा हम बहुत हम लोग खुश हैं इससे। बस हाँ बहुत खुश हैं कि इस टाइप के कार्रवाई उनका हम लोग वोट दिए और उसका फल हम लोग को दे रहे हैं।
नीतीश कुमार जी से। अच्छा। ऊपर की जो स्ट्रक्चर है ये देखिए किस तरह से ध्वस्त किया गया है। मकान की देखिए दो मंजिल मकान है और उसको किस तरह से तोड़ा गया है, क्या अजीब टेक्नोलॉजी से तोड़ा गया है। हमारे बिहार सरकार की जो विकास है, विकास की एक एकदम अजीब जो झलक होती है ना, एक झलक, ये विकास की झलक आप देखिए कितना अच्छा मकान था, पूरा रेलिंग बना हुआ था, टाइल्स वाइल्स लगा हुआ था सीढ़ी पर, सब कुछ है। उसको विकास के विकास के कारण और शायद पता नहीं ज़्यादा विकास करने के कारण इसको इस तरह से इतना अच्छा स्ट्रक्चर में तब्दील कर दिया गया है। चलिए यहाँ के लोग भी हम जानते हैं, क्योंकि आप हमारे बगल में भी देख सकते हैं तीन चार फ्लोर के जो भी है यहाँ पर इमारतें हैं और इसको भी किस तरह से ध्वस्त किया गया है ये भी आप देख सकते हैं, किस तरह से तोड़ा गया है। जैसे लग रहा है यूक्रेन और रसिया के जो हम ग्राउंड रिपोर्टिंग है वहाँ पर पहुँच चुके हैं और यहाँ पर बम्बार्डिंग हुई है। क्या कहना चाहते हैं आप?
वो सर डीएम और एडीएम ऐसे यहाँ पे आतंक मचाए हुए थे कि जैसे लग रहा था हम लोग बांग्लादेशी से आके कहीं बाहरी से आके बसे हैं।
हाँ। अच्छा।
उस तरीक़ा से भगा रहे थे जैसे कोई आतंकवादी घुस नहीं जाता है और उसको पकड़ने के लिए इधर से घेरना उधर से घेरना, इस तरीक़ा का माहौल बनाए थे कि जैसे हम लोग लोग बांग्लादेशी हैं, कहीं से आके बसे हुए हैं, उस तरीक़ा से पकड़ धकड़ के उस तरह से ज़बरदस्ती मार पीट रहे थे लेडीज़ को, जेंट्स को, प्लस मकान रहे थे।
अच्छा। अच्छा।
वहीं देखिए पीछे मुस्लिम का मकान है, वो एडीएम जो तो मुस्लिम थे, वो गाली गलौज भी किए हैं सर।
अच्छा, पीछे में मुस्लिम का मकान है।
हाँ, पीछे मुस्लिम का है, उधर भी मुस्लिम का है, लेकिन एडीएम यहाँ के बाद उन्हें जाने से मना कर दिए कि उधर नहीं जाना है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
और गाली गलौज भी एडीएम किए हैं बहुत अभद्र तरफ से, जो कि वीडियो वायरल भी है, वो देख सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। तो ये मकान किनका है, आपका है?
तो नहीं, मकान मेरा सर बगल में है।
अच्छा, वो भी बगल वाला का।
हाँ, उधर भी टूटा है, बहुत सारा उधर भी टूटा है, हम लोग का भी टूटा है।
अच्छा, उधर भी टूटा हुआ है। अच्छा।
तो कहने का मतलब है सर कि ये कभी नोटिस नहीं दिए इंडिविजुअल कि हाँ आपके घर में हम इस तारीख को आने वाले हैं, तोड़ने वाले हैं, कोई इंडिविजुअल नोटिस नहीं किया।
हम्म।
एक सामूहिक तौर पे ऐलान किए थे कि ये मकान इधर अतिक्रमण का टूटेगा, ये कोई नोटिस नहीं था, सामान भी निकाले नहीं, दस लाख का सामान उसमें छोड़ करके भागे, सब चोरी हो गया वहाँ, सब चोरी हो गया सर वहाँ, वो सामने वाला मकान में सब छोड़ कर कहाँ ले जाते हो उसे, इस तरीक़ा से ढाए हैं, वो देख लीजिए मकान कि उसमें से घुसने लायक भी नहीं है।
अच्छा। सब चोरी हो गया। सामने वाला मकान। हाँ हाँ हाँ। वो तो पूरा दिख रहा है कितना अच्छा।
हाँ सर, इसमें से सामान कैसे निकालेगा आदमी, इस तरीका से मकान ढाए हैं।
अ, हाँ हाँ। अच्छा, और घिसने में डर है कोई ऊपर से माना गिर गया तो जान के बदले तो सारा निकल जाएगा।
हाँ, वो एडीएम या और डीएम इस तरीका से मन बनाए हुए थे, जैसे लगता है कि उसे खुद मुख्यमंत्री ही ऑर्डर दिए हों, इतना पावरफुल में थे सर।
अच्छा, तो ये बताइए, आप लोग इंडिया के विरोध में कोई काम कर रहे थे क्या जी? इस तरह से आप लोग के सलूक किया गया आपके साथ?
<clears throat> नहीं सर, हम लोग तो एक किसान से ज़मीन खरीदे, यहाँ खरीदे और सीधा सीधा हम लोग बाहर से आए, यहाँ रहने के ख्याल से, मकान बनाने के ख्याल से मकान बनाएंगे रहेंगे।
हम्म। अच्छा,
ज़मीन जो उचित मूल्य यहाँ का है, उचित मूल्य दे करके पावर लिए, रजिस्ट्री करवाए, जो भी होता है इसका करवा करके हम लोग, हाँ, नगर निगम आपका टैक्स भी दे रहे हैं, आपका बिजली बिल है, टेलीफोन बिल है, जो भी है, पानी का सुविधा है, लाइन का है, सब चीज़ मिला।
मतलब सारा कुछ देकर करवाए। हम्म। अच्छा,
हम लोग रह रहे थे बना करके।
अच्छा।
आज यही सर 20 साल 25 साल पहले अगर किए हुए रहते, जिस समय कुछ नहीं था इधर था, तो शायद इसे इसमें जो है आपको राजस्व विभाग को इतना कठिनाई नहीं करना पड़ता और हम लोग को भी इतना लॉस नहीं सहना पड़ता।
हम्म हम्म हम्म। देखिए, राजस्व भी वसूला जाता था मकानों से और मकान को फिर आकर के तोड़ दिया, तोड़ भी दिया गया। अच्छा ये बताइए, ये जो मकान है, इस मकान को टोटल बनाने में खर्च कितना लगेगा? इस मकान को
इसमें कम से कम भी लगा हो सर, कम से कम 25 लाख 30 लाख रुपया लगा होगा सर टोटल।
टोटल बनाने में पूरा खर्चा में।
हाँ, पाइलिंग से अब कल जो भी बनाता है सर, सोचता है हम लॉन्ग टर्म के लिए बनाएं, बाल बच्चे के लिए बनाएं, तो कोई भी कमज़ोर नहीं बनाना चाहता है।
अच्छा, किया जाए। अच्छा। अच्छा,
पाइलिंग है, पिलर है, महंगा मजदूरी है, तो कम से कम 25-30 लाख रुपये एक मकान में कम से कम आता है।
और और ये जो आपको सामने मकान दिख रहा है, ये जो बहु इमारतें हैं, ये जितनी बड़ी इमारतें हैं, इसकी मकान, इसकी कॉस्ट कितनी होगी? इसकी कॉस्ट कितनी लग रही है आपको?
इसकी कॉस्ट कम से कम हमको लगता है करोड़ों के आसपास में होगा ही, आस में होगा सर।
इसकी कॉस्ट करोड़ों के आसपास होगा। और तोड़ने में कितना समय लगा, बनाने में कितना समय लगा होगा?
तोड़ने में सर बनाने में बहुत समय लगा सर, लेकिन तोड़ने में लग रहा था जैसे बांग्लादेशी का मकान नहीं भगाता है, उस तरीके से बांग्लादेशी टाइप से भगा रहे।
अच्छा, पहले ये बताइए, आप लोग यहीं के निवासी हैं ना जी?
हम लोग यहीं के यहीं के निवासी हैं।
यहीं के निवासी हैं ना? मतलब इंडिया के हैं कि कहीं दूसरे जगह से आए हैं?
नहीं, हम लोग बांग्लादेश से आके लगे हैं, लगता है हम लोग बांग्लादेश से आके बसे हैं यहाँ पे, रोहिंग्या मुसलमान हैं हम लोग।
अच्छा।
ऐसा बर्बरता हम लोग के साथ दिखाया गया है।
उनके साथ भी नॉर्मल तरीके से पेश आए ये लोग, ठीक है ना।
अच्छा।
यहाँ पे जो आप सीन देख रहे हैं, मतलब यहाँ के डीएम साहब, एडीएम साहब जो भी थे, गाली गलौज, लेडीज़ को पकड़ के मारना, बच्चे लोग को भी उन्होंने मारा है, घर में घुस के मारा है।
हम्म हम्म
ऐसा नहीं कि ये रोड पे, रोड पे कोई भी दिख जाता था उसको सीधे पीटना स्टार्ट कर दे रहे थे। और एक लोग नहीं पीटते थे, दस दस लोग पीटते थे। मेरे सामने एक तेरह से चौदह बरस के बच्चा का हो, उन्होंने इतना पीटा, दस से बारह पुलिसकर्मी मिलके, बारह से तेरह वर्ष हो रहा होगा उसका, जस्ट इसी जगह।
हम्म। बच्चों को? अच्छा। अच्छा।
और वो बेचारा उधर से आ रहा था और उसको पीटना स्टार्ट कर दिया बिना पूछे।
अच्छा। देखिए, कहा जाता है रोटी कपड़ा मकान, तीन चीज़ होती है जो आ, मतलब ह्यूमन की जो नीड होती है सबसे पहले, उसके बाद आगे कुछ होती है। तो रोटी छोड़िए, कपड़ा छोड़िए, मकान तो आप देख ही रहे हैं, मकान किस तरह से बर्बादी किया गया है और इस तरह से तोड़ा गया। करीब कितना मकान को आपको लग रहा है ध्वस्त किया गया है और करीब कितनी की संपत्ति होगी जो बिहार सरकार बर्बाद कर दी?
सर यहाँ पे हंड्रेड अप्रोक्सीमेटली जो है मकान यहाँ पे उन्होंने तोड़ा है।
मकान होंगे तोड़ दिए। हाँ।
और हंड्रेड का किसी एक मकान में आप देख लीजिए जिसकी जो शक्ति थी उसके हिसाब से उन्होंने अपना मकान आशियाना बनाया था, ठीक है ना।
बनाया था।
तो उसको आप अभी मूल्यांकन नहीं कर सकते कि एक मकान में कीमत तो एक इनके तो मतलब आप देख रहे हैं नहीं एक करोड़ से ऊपर ही होगा, ठीक है ना।
फिर भी करीब एक मूल्यांकन किया, जैसे मान कि इस मकान का मूल्यांकन किया जाए तो करीब एक करोड़। हम्म। हम्म हम्म।
कंस्ट्रक्शन में ऐसा छोटे छोटे मकान अगर आप बनाते हैं तो नॉर्मल मकान में मकान बनाने में एक फ्लोर अगर आप बनाते हैं तो कम से कम बीस लाख रुपया लग जाता है।
मतलब अगर अप्रोक्सीमेट कहा जाए तो अरबों की संपत्ति यहाँ पर बर्बाद किया कर दिया गया बिहार सरकार के द्वारा।
एकदम डेफिनेटली डेफिनेटली एकदम।
और जब एमडी थे अनुपम सुमन, उसके बाद पटना नगर आयुक्त हुए, फिर उसके बाद अभी प्लुरल्स पार्टी के प्लुरल्स पार्टी में जुड़े हैं, वो बताए थे जो इसका पूरा बंदोबस्ती कर दिया गया था और इसका जो 600 और 400 1000 एकड़, दस सौ चौबीस एकड़ वाला जो ज़मीन है सारा का पूरा सेटलमेंट कर दिया गया था, जो ऐसे नहीं तोड़ा जाए चाहे जो भी इसका प्रावधान निकाल दिया गया था बीच का रास्ता। अनुपम सुमन जी।
हम्म।
हाँ हाँ।
आपके माध्यम से ये कहना चाहेंगे सर, जितनी भी मकान टूटा है, जितना भी क्षति हुआ है, वो डीएम के वेतन से और एडीएम के जितने भी पदाधिकारी हैं, राजस्व विभाग के जितने पदाधिकारी हैं, उनके वेतन से इस मकान को पूर्ति किया जाए।
हम्म हम्म। क्या आपके हिसाब से, आप लोग तो पूरा इसका मतलब जो प्रत्यक्षदर्शी थे उस समय के, कौन कौन लोग दोषी हैं आपके हिसाब से? जैसे इसके मतलब इतना तो प्रशासन प्रशासन दोषी है,
प्रशासन प्रशासन एकदम पूरा प्रशासन दोषी है, किसी के बात सुन नहीं रहे थे।
दोषी है, सरकार दोषी है,
सरकार दोषी है,
सरकार भी दोषी है,
जिसको हम लोग ने जिता करके लाया,
प्रशासन दोषी है।
अच्छा,
बैठाया अभी गद्दी पर, वो सरकार सबसे दोषी है।
नीतीश जी का हाथ है पूरा।
नीतीश जी का, बीजेपी वालों का, इस सब का हाथ है इसमें।
तो क्या आप खुश हैं जिनको, तो क्या आप खुश हैं जिनको लाए?
ये हम लोग माफ़ कभी नहीं करेंगे इनको, कभी नहीं। नहीं खुश है, नहीं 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 लाए हैं।
खुश कैसे होंगे सर?
मकान टूट जाएगा तो खुश कैसे
कहने के मतलब जो व्यक्ति इतना मेहनत से परिश्रम करके ईंट ईंट जो बनाया है, वो जानता है कि कैसे हम लोग मकान एक दिन में बनता है मकान।
नहीं नहीं सर, जिनको जिता करके, हाँ। नहीं नहीं, एक दिन में तो नहीं बनता।
यहाँ चालीस साल से लोग हैं, पचास साल से हैं, हैं कैसे आ गए, कैसे मकान बन गया?
हम्म,
इसी तरह नहीं ना बनता है,
मतलब करोड़ों की संपत्ति जो है वो क्षण में, मिनटों में उसको धूल में मिला दिया है।
हैं? मिनटों में पूरा धूल में मिल गया, क्या रह गया? इज्जत भी हम लोग को चला गया है।
बच्चे स्कूल नहीं जा रहे सर, किसी भी इधर लाइन नहीं है।
गांव में आदमी जाता है तो लोग बोलता है कि कैसा मकान बनाया,
और, और एक एक मिनट, यहाँ पर जितने भी लोग हैं, पूरा कहा जा रहा है जो लाइन काट दिया गया है, उसके बाद
अभी तक लाइन नहीं यहाँ पे उपलब्ध कराया गया है,
लाइन बिजली सब पूरा खत्म है।
लाइन सब
जबकि हाई कोर्ट का ये उन्होंने क्लियर कट बोला है कि वहाँ पे बिजली पानी उपलब्ध तत्काल उपलब्ध कराया जाए। अभी तक यहाँ पे बिजली की कोई व्यवस्था नहीं है। अभी भी हम लोग बाहर से पानी ला के, इधर से बगल में कुछ चालू है उनके नल वगैरह, तो वहाँ से हम लोग पानी यहाँ पे लाकर उसको यूज कर रहे हैं।
छोटे छोटे बच्चे सब स्कूल कैसे जाते होंगे?
अभी कोई स्कूल नहीं जा रहा है।
जाते हो स्कूल जी?
नहीं।
नहीं जा रहे, यहीं पर रह रहे हो?
हाँ।
आज तक कोई स्टेट में ऐसा नहीं हुआ है,
अच्छा, अब देखिए, मतलब कोई स्टेट में ऐसा नहीं।
कोई स्टेट में नहीं हुआ है।
और किताब को भी सर यहाँ पे दबा हुआ है सब।
जो भी लोग किए हैं,
अच्छा, किताब को भी, भी दब दिया गया।
हाँ हाँ,
जो भी लोग किया गया है इस टाइप के, तो उसका मुआवजा दिया गया है,
बच्चा लोग किताब उताब सब दबा हुआ है।
अच्छा,
उसका विधिवत रूप से उसको कहीं बसाया गया है।
इसके बाद इस तरह के प्रक्रिया हुआ है।
इवन की सड़क साइड में भी अगर कोई लोग रह रहे हैं तो उसको भी कहीं सरकार दूसरे जगह जमीन देती है और उसको रहने का हम्म
आप सिंपल सा ये देखिए कि झोपड़पट्टी को भी आप हटाने जाते हैं तो उनको पार्टिकुलर आप नोटिस देते हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म
उसके बाद उनकी व्यवस्था आप कहीं कराते हैं।
अच्छा,
हम हम लोग ने यहाँ पे किसान से ज़मीन ली है, हमने यहाँ पे मकान बनाया। ऐसा नहीं कि दो दिन में मकान बन गया, चाहे दो महीने में बन गया।
बेशक। और मकान बनाया उसके बाद राजस्व आप लोगों ने दिया भी, इसका
मकान बनाने में दिया
दिया भी।
ये सबसे बड़ी बात होती है।
हम लोग नगर निगम का, नगर निगम का यहाँ पे वहाँ पे सारे कटते हैं, रसीद कटते हैं।
हम्म
यहाँ पे कूड़े उठाने वाले आते हैं, उनको हम लोग पेमेंट करते हैं। यहाँ पे सुबह में कूड़ा उठाने वाला गाड़ी भी आती है।
बाकी आप लोग से पूछना चाहता हूँ, बाकी आप लोगों से पूछना चाहता हूँ लास्ट में एक बताइएगा, जो हमारे जो इस प्रदेश के जो मुखिया हैं माननीय नीतीश कुमार जी, उनको क्या कहना चाहते हैं, कौन सा संदेश देना
सारा चीज़ गवर्नमेंट के हिसाब से सारा चीज़ कर रहे हैं हम लोग।
बहुत धन्यवाद उनको देना हम लोग चाहते हैं कि इस तरह की कार्रवाई की है।
चाहते हैं? अच्छा,
बहुत हम लोग को अच्छा लगा, हम बहुत हम लोग खुश हैं इससे। बस।
नीतीश कुमार जी से।
हाँ, बहुत खुश हैं कि इस टाइप के कार्रवाई उनका हम लोग वोट दिए और उसका फल हम लोग को दे रहे हैं।
अच्छा, दे नीतीश कुमार जी।
हाँ, हम लोग बहुत खुश हैं इस चीज़ से।
बाकी आप देखिए, हम आपको ग्राउंड की रियलिटी दिखा रहे हैं, बिहार की विकास दिखा रहे हैं, बिहार की गाथा सुना रहे हैं, जो बिहार की कैसी हमारी गाथा है, विकास की गाथा है, और उसी को दिखाने के लिए आज हम भी Rajeev Nagar के नेपाली नगर जो है, नेपाली टोला जय नेपाली नगर जो भी कहते हैं, यहाँ पर आए हैं, जहाँ पर अरबों की संपत्ति हमारी बिहार सरकार अपने बुलडोजरों से एकदम बर्बाद कर दी और तहस नहस कर दी है। ये लोगों का दर्द है। देखिए यहाँ पर बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, किसी को पानी भी नहीं मिल रही है यहाँ पर पीने के लिए, और लोग महिलाएँ यहाँ पर भटक रहे हैं, अगल बगल में रहने के लिए कोई आसियाना खोज रहे हैं। बाकी आप हमारे साथ बने रहें। मेरा नाम पंकज झा है और आप REBEL NEWS INDIA देख रहे हैं। धन्यवाद।
Thanks for watching REBEL NEWS INDIA. Stay tuned for more updates. Don't forget to like, share and subscribe.